hello dosto, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में review करने वाले हैं TVS Apache 180 2V bike की और जानने वाले इसके प्राइस 2022 में कितने क्या इसके प्राइस है और न्यू अपडेट के बारे में बात करेंगे, Downpayment के बारे में भी बात करेंगे और ईएमआई के बारे में भी बताएंगे कि क्या कुछ इसकी ईएमआई रहती है। तो सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, लास्ट तक ही देखें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को करें हमारे Subscribe. तो दोस्तों ये आगे का व्यू है, इस प्रकार से आगे कोई बदलाव देखने को नहीं मिलता है। वही सेम पुराना लुक्स जो पहले आता था वही लुक्स अभी भी आता है 2022 में। ये हेडलाइट दी गई है, हेडलाइट में हेलोजन बल्ब ही दिए गए हैं, बगल में दो इंडिकेटर दिए गए हैं, इंडिकेटर में भी हेलोजन बल्ब ही दिए गए हैं। और यहाँ नीचे नंबर प्लेट ऑप्शन मिल जाता है। और आगे के सस्पेंशन की बात करें तो टेलीस्कोप फॉस्ट के सस्पेंशन दिए गए हैं फ्रंट में। और फ्रंट ब्रेक साइज की बात करें तो 270 mm का सिंगल चैनल एबीएस दिया गया है आगे। और टायर साइज की बात करें आगे की तो 90 बाई नब्बे सत्रह इंच का ट्यूबलेस टायर आगे दिया गया है। और अलाउ व्हील पर रेड कलर के स्टिकर भी दिए गए हैं, जिससे बाइक और भी प्रीमियम लगती है। यहाँ पर डबल हॉर्न मिल जाते हैं देखने को, जो कि काफ़ी तेज़ आवाज़ के साथ मिलते हैं। और नीचे इंजन का बिल दिया गया है। अब इंजन की बात करें तो 177.4 सीसी का S I four stroke oil cooled two valve fuel injected engine दिया गया है। काफ़ी अच्छा इंजन दिया गया है दोस्तों। गियर सेटअप की बात करें तो फाइव स्पीड गियर बॉक्स दिए गए हैं और यहाँ पर साइड स्टैंड और मेन स्टैंड दोनों स्टैंड दी गई हैं। और यहाँ पर बगल में अपाचे की बैजिंग मिल जाती है वाइट कलर में। रियर सस्पेंशन की बात करें तो मोनो ट्यूब के रियर में सस्पेंशन दिए गए एडजस्टेबल और ये लेडीज फुटरेस्ट और ये जेंट्स फुटरेस्ट पीछे के प्लेन के लिए। और जो है कि इसकी चैन खुली दी गई है। स्पोर्ट्स बाइकें हैं, अधिकतर चैन खुली ही आती है। आपको दो चार पाँच सौ किलोमीटर चलाकर इसे क्लीन करना होगा, क्लीन करना अनिवार्य रहेगा। और रियर टायर साइज की बात करें तो 110 बाई अस्सी सत्रह इंच का ट्यूबलेस टायर रियर में दिया गया है, यानी कि पीछे। और यहाँ पर आर टी आर वन एट्टी की बैजिंग मिल जाती है देखने को। अब मैं आपको दोस्तों इसके पीछे का व्यू दिखाता हूँ। तो सेम पीछे का लुक भी है, इस लुक में कोई चेंजिंग नहीं हुआ है। यहाँ पर टेन लाइट मिल जाती है, टेन लाइट एलईडी में दी गई है, ओनली टेन लाइट ही दी गई है एलईडी में, बाकी हेलोजन बल्ब के साथ मिलते हैं। यहाँ पर रिफ्लेक्टर भी दिया गया है, इस साइड और इस साइड दोनों साइड रिफ्लेक्टर दिया गया है, सेफ्टी के लिए काफ़ी अच्छे हैं। नीचे भी रिफ्लेक्टर दिया गया है और यहाँ बीच में नंबर प्लेट ऑप्शन मिल जाता है।
अब पीछे की ब्रेक साइज की बात करें तो 200 mm का डिस्क पीछे दिया गया है, ओनली डिस्क मिलता है, एबीएस चैनल पीछे नहीं दिया गया है। और यहाँ पर भी आपको आर टी आर 180 की बैजिंग मिल जाती है देखने को। और ये दिया गया एक्सेट साउंड जो कि क्रोम पैटर्न में दिया गया है, काफ़ी अच्छा एक्सेट साउंड है जो देखने में भी काफ़ी प्रीमियम लगता है। यहाँ पर अपाचे की बैजिंग मिल जाती है वाइट कलर में और ये पीछे का ब्रेक पैडल है। अब इसकी इंजन पावर की बात करें तो 12.35 के डब्ल्यू की जनरेट करता है 8500 आरपीएम पर और मैक्सिमम टॉर्क है जो इसका 15.5 एन एम का जनरेट करता है 7000 आरपीएम पर। तो पावर और टॉर्क भी काफ़ी अच्छा दोस्तों देखने को मिल जाता है इस बाइक में। और ये दी गई है सीट, काफ़ी कंफर्टेबल सीट दी गई है, दो लोग आसानी से बैठ सकते हैं। लॉन्ग ड्राइव में भी काफ़ी कंफर्टेबल फील करेंगे, काफ़ी सॉफ्ट सीट है, आप देख ही सकते हैं। अब मैं आपको इसके ग्रेवल दिखाता हूँ तो ये ब्लैक कलर के पीछे ग्रेवल दिए गए हैं इस प्रकार से। पीछे का प्लेन बैठता है तो सपोर्ट के लिए काफ़ी अच्छे हैं, पकड़ कर बैठ सकता है आसानी से, कोई प्रॉब्लम नहीं रहती है। यहाँ पर ब्लैक कलर का स्टिकर दिया गया है और फ्यूल टैंक पर भी ब्लैक कलर का स्टिकर दिया गया है, जिससे बाइक की खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। यहाँ पर हॉर्स का लोगो देखने को मिल जाता है, नीचे आर टी आर की बैजिंग फ्यूल टैंक पर। और इस साइड भी आपको इसी प्रकार से, इस साइड में भी दिखा दूँ आपको तो इस साइड भी देख लीजिए आप, ऊपर हॉर्स का लोगो और नीचे आर टी आर की बैजिंग। अब फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 12 लीटर की दी गई है। और इसके माइलेज की बात करें दोस्तों तो आपको 40 के प्लस ही माइलेज देखने को मिल जाएगा इसमें। और ये दिया गया है इसकी की, तो डबल की मिलती है दोस्तों इस बाइक में। और ये दिया गया है मीटर बार, तो फुली डिजिटल मीटर दिया गया है इसमें। बैटरी कनेक्शन है नहीं, वरना मीटर बार के बारे में और भी मैं डिटेल में बता देता। अब बात करते हैं हैंडल बार की, तो हैंडल बार पे कुछ स्विच दिए गए हैं और इस तरफ के हैंडल बार पर भी कुछ स्विच दिए गए, जैसे कि इंजन कट ऑफ स्विच और नीचे सेल्फ स्विच। तो ओनली सेल्फ ही ऑप्शन मिलता है इसमें, किक ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों अब इसके डायमेंशन के बारे में बात करते हैं तो हाइट दी गई है 1105 एम एम की और लेंथ दी गई है दो हज़ार पचासी एम एम की और विड्थ दिया गया है 730 एम एम का और व्हील बेस दिया गया है 1326 एम एम का और ग्राउंड क्लियरेंस है 170 एम एम का और सैडल हाइट है 790 एम एम की और कार्ब वेट है जो दोस्तों इसका वो है 141 के जी का। तो वेट भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को करें हमारे लाइक और चैनल को करें हमारे सब्सक्राइब। अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में, तो एक्स शोरूम प्राइस है इसकी एक लाख बीस हज़ार पाँच सौ दस रुपये और ऑन रोड प्राइस लगभग आपको एक लाख उनतालीस हज़ार रुपये की मिल जाएगी। ये जो प्राइस मैंने बताई है pandey TVS showroom Chhatarpur Madhya Pradesh की बताई है। दोस्तों इसके Downpayment के बारे में मैं और बता दूं तो कम से कम आप चालीस हज़ार रुपये Downpayment देकर अपने घर ले जा सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं एक और ख़ास जानकारी देने वाला हूं जो कि आपके लिए काफ़ी बेहद है।
तो दोस्तों, आप TVS की किसी भी बाइक को फाइनेंस करवाते हैं तो आपको मिलता है TVS क्रेडिट यानी कि स्टार कार्ड, जिससे आप एक लाख रुपए तक की शॉपिंग आसानी से कर सकते हैं। ये TVS कंपनी आपको ऑफर करती है। इसके बारे में और भी जानकारी लेने के लिए हमारे pandey TVS showroom में आप जा सकते हैं और मैं एजेंसी का नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से कॉल करके भी आप इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही।